नमस्कार मैं हूं में तुन्जय कुमारजा शाम के 5.30 बच चुके हैं और अगले आधे गंटे तक कमूरिटी मार्केट पर आपके सवालों का सबसे बड़ा मंज तयार हैं अगर आपने कमूरिटी में ट्रेट किया है या फिर नया ट्रेट करना चाहते हैं जानना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मौके बनेंगे तो आप सवाल पूछिए नमबर आप नोट कर लें 022-2300-1634 इसके अलावा आप 022-2300-1635 पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं चलिए और हम सबसे पहले बात करेंगे गोल्ड की और गोल्ड में ठीक ठाक तेजी दिख रही है एमसे एस पर गोल्ड का भाव करीब करीब तीन सा रुपए उपर है चान्दी में नौ सा रुपए तक की मजबूती आ गई है गोल्ड सिलर के दाम ठीक ठाक बढ़े हैं और अंतराश्टिय बादार में भी सोने और चान्दी में तेजी का माहौल है अब सवाल ये है कि आज की तेजी के संकेत क्या है क्या ये तेजी बढ़ सकती है इस पर बास्चीत करने के लिए हमारे साथ तीन खास मेमान जोड़ रहे हैं हमारे साथ हैं अनुझ गुपता आय जी आप से होगा कि आप जड़ा बताएं कि ये जो टेजी आई है गोल्ड में ये ठिकाओ लग रही से आपको मृतिंज़ जी ये जो एक खबर आ रही है कि G7 देशों ने रशिया गोल्ड को बैन करने का नेने लिया है तो उस कारण से थोड़ी सी तेजी आई है इसमें लेकिन को इतनी सिग्निफिकेंट ये तेजी नहीं है कि इस कारण को तेजी का मुखे कारण मान लिया जाए मुझे लगता है कि सिरफ भारतिय बाजारों में थोड़ा सा रुपे में जो हल चल हुई है उसकी वज़ा से ये भारतिय बाजारों में भाव आज सोने का ज़्यादा है और अंतरास्ट्रिय बाजारों में आज जब अमेरिकन मार्केट खुल जाएंगे और यदी रशियां गोल्ड का रिजर्व है और रश्या हर साल लगवक 330 तन गोल्ड को माइन करता है तो यह significant development तो जरूर है क्योंकि यहां से अगर कोई भी गोल्ड लेंदेन में G7 देश उसके उपर बैन लगाते हैं तो शायद थोड़ा सा मॉमेंट गोल्ड प्राइजस को लेके हो सकता है लेकिन मुझे लगता है कि यह जो मॉमेंट है यह जो अपसाइड होगा यह तीन से पांच परसेंट से ज्यादा नहीं हो सकता है अच्छा एक बार सर आप से और कि अभी आप देखिए गोल्ड का मार्केट बड़ा रुका हुआ सा है हलाकि दोनों खबरे हैं एक तरफ याद दरे बढ़ रही हैं दूसरी तरफ महंगाई का मसला है दोनों अलग अलग खबरे हैं महंगाई वाली खबर गोल्ड में तेजी वाली खबर है दरे बढ़ने वाली खबर गोल्ड में गिरावट वाली खबर है इसके बीच में थोड़ा मीडियम टू लॉंग टर्म का वियू आपका गोल्ड के उपर क्या है देखे मृतिन जाजी ये जो G7 की ये जो खबर है इसमें एक और significant development ही होता है कि यदि Russian gold पे sanction होता है तो Russia को war करने के लिए पैसा इकटा करना मुश्किल हो जाएगा ये भी एक कारण है तो gold इसके कारण भी gold में ठहराव आ सकता इसलिए मैंने का कि कोई significant तेजी आने की उम्मीद नहीं है gold का trigger inflation को छोड़के दूसरी कोई condition से हो ही नहीं सकता यदि inflation control में नहीं आया तो gold में तेजी बरकरार रहेगी मैं अब भी मानता हूं कि अगले दो से तीन महीने के अंदर हम gold को वापस 2000 से 2100 डॉलर के बीच में जरूर देखेंगा अच्छा 2,000 से 2100 डॉलर के बीच में आप कहने की gold का भाव देखेंगा बने रहें सर आपने महत्पून बात कहिए लेकिन विरेंजी ट्रेडर को अभी gold में क्या करना चाहिए जो लोग trade करते है day to day market में उनके लिए इस भाव पर क्या trade है अगर गोई aggressive trader है तो current level में भी शौट जा सकता है इसका overall जो रेंज है मेरे इसाब से 50 400, 51 400 के भीच रहेगा पिछले छे मेने से हम यही वाव देख रहे हैं और इसमें interim peak बन चुका है जितने भी corona premium या war premium या even inflation premium भी थोड़ा discount लग रहा है मुझे तो मैं wise advice फ़ड़ा कम prefer करता हूँ ठीक है तो यह आप करें कि gold में short किया जाए आप agree करते हैं अनुच जी आपको भी लगता है कि ठीक है आगे भले ही तेजी रहे गोल में लेकिन आज अगर कोई trade लेना चाहता है या आगले एक दो दिनों के लिए तो उनके लिए short करने का मौका है गोल्ड में लास्ट विक गोल्ड करीपा 1830 जारा के नीचे close हुआ था और अभी हम देखे तो 1830 जारा चल रहा है भी और जिस तरीके से जी 7 की मीटिंग के बाद से outcome निकल के आ रहा है कि gold import ban होगा रशिया की तरफ से बाकिस कंट्रियां रशिया से gold purchase नहीं करेंगी तो एक माहौल जो है वो अगेन एक सेंक्शन वाला माहौल यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो कि अगेन कुछ जियो पॉडली का tension को create कर सकता है हमने देखा था कि crude में जब सेंक्शन लगे थे तो एक तेजी का माहौल बना था तो मुझे लगता है कि similarly kind of thing gold में देखने को मिल सकती ह हाला कि gold अभी करीबन 50-850 के आसपास चल रहा है यहाँ पर मुझे लगता है कि थोड़ा weight करें खरदारी की इसला रहेगी 50-700 के आसपास के levels मिलते हैं somewhere around 1825 डॉलर के आसपास तो वहाँ पर हम recommend करेंगे खरदारी करने के लिए हमें लगता है कि उपर में 51-200, 51-300 तक के level दे कि जा सकते हैं अगर आप ब्रॉडली देखेंगे तो अठारा सो डॉलर मार्गे ने काफि स्टॉंग सपोर्ट लिया है क्योंकि जिस तरीके से हमने लास्ट विएस के डेटा खराब डेटा देखे थे और डॉलर में कुछ वीकनेस आते हुई दिखे उससे एक support गोल्ड को देखने को मिल सकती है गोल्ड में तो आप कहरें कि गिरावाट पर खरिदारी का मौका लेकिन अच्छा लेकिन सर विरेंजी के उपर बेचे हैं आप कहरें बाइंग तो थोड़ा कॉंट्रडिक्शन नहीं है दर्शक क्या करेंगे फिर अलग अलग रहा है सुनके देखिए हमारा जो उपर में टार्गेट है वो 51,200,150,150,200 का है तो अगर बहां तक मिलते हैं तो आइटेंग विरेंजी की कॉल पर जा सकते हैं जहां वो बिकवाली की सला दे रहे हैं हमारा नीचे में स्टॉप लॉस 50,500 का है और एंट्री लेवल 50,700 का है ठीक है तो मतलब दोनों की राए अलग-अलग जरूर है लेकिन लेवल भी अलग अलग है तो विरेंजी का जो सेलिंग का लेवल है वो अनोजी के बाइंग का टारगेट है तो अगर बाइंग का टारगेट एचीव हो जाय तो वहां से पिर आप स्षॉर्ट कर के ट्रेड़ ले शकते है दोन मार्केट में हाल के दिनों में बहुत तेज गिरावाट आई उसका इंपक्ट हमने सिल्वर पर देखा है आज थोड़ी सी रिकवरी है लेकिन उतनी रिकवरी नहीं है कि बहुत तेजी मान लिया जाए इसको तो चांदी का मार्केट अभी आपको कैसा लग रहा है जी बिलकु आजकल तो चांदी को हम बहुत सारी ऐसी चीजों में इस्तेमाल करते हैं जहां पर पावर कनेक्टिविटी और इस परकार की जड़ोत पड़ती है मेरा अपना मानना यह है कि चांदी भी वॉलेटाइल रहेगी और जिस प्रकार गोल्ड में तेजी बनेगी अगले तीन महीने के अंदर अंदर उसी प्रकार से चांदी में भी अगले तीन महीने के अंदर तेजी बनने की पूरी संभावना है और मेरा मानना है कि चांदी अ आज़ी पीछे की वज़ा क्या होगी फिर इसे पिछान्दी में तेजी की वज़ा दो दो तेजी की वज़ा होती है एक तो गोल्ड-सिल्वर रेशियो को भी हमें देखना होगा और गोल्ड ही चान्दी को ड्राइब करेगा जो inflation का factor है वही precious metal को drive करेगा और inflation जब तक control में नहीं आता और यदि inflation को control में लाने की कोशिश की तो economy recession में जाएगी इस situation में भी जो ये gold होता है वो hedge against inflation और दूसरे asset class जब perform नहीं करते हैं जडि gold आगे की तरफ भागता है gold में बढ़त्री होती है तो चांदी में जरूर बढ़ती है तो यह राय आपकी हो गई silver के उपर बहुत शुक्रिया मेतर जी आपका जूनने के लिए और bullion market पर अपनी राय देने के लिए चलिए अब हम शुरू करते हैं सवाल और जवाब और पहला सवाल है हरशत पटेल का पूछे पटेल साब गौर सीज में केरी फरवर्ड कितना बचेगा गौर सीज में केरी फरवर्ड अच्छा अच्छा बताएं बिरेंजी किस्टर और गवार दोनों की बैलेंच शेट में कभी ताग या कभी इसका नबर नहीं मिल सकता तो मैं इसमें केरी फरवर्ड में ज्यादा नहीं जाता हूं अबट इसकी जो व्याज बिला जिसको बुलते है उसमें जरूर जाता हूं अभी मुझे असा लग रहा है कि बुवाई के लिए कपास और शामिन जो रखा रहा है तो वाई थोड़ी इसकी पिछडेंगी केरी फरवर्ड नमबर अभी से बोलना इट इस टू अर्ली ठीक है नेक्स्ट कॉलर जगदीश है एहमदाबाद से पूछिए जगदीश जी नमस्कार पूछिए चार सो दस रुपे के अंदर आट जार चार सो का कॉल लिया हुआ है ये पांसो रुपे होगा या नहीं होगा प्रभू प्रभू तो आप हैं क्या आपने मार्केट आप ठीकी बात है अनुजी बताइए अधिए हमें लगता है कि जो कॉल अप्शनर लिया है ये सही है क्योंकि जिस तरह के साथ कुरूड में एक तेजी लौटी है हमें लगता है कि उपर में अल्मोस्ट एटलीस करीबन पांसो रुपे तक के लेवल यहाँ पर जाना चीए ये ठीक है तो ओके ये राय आपकी है क्रूड के ऑप्शन्स पर अगला सवाल है संजे का पूछिए संजे जी चांदी में अभी क्या किया जाए अनुज जी आपका क्या है सिल्वर के उपर 60,500 के आसपास है चांदी का भाव और करीब गरीब 800 रुपे के आसपास की तेजी है एग्जेक्टली इस प्राइस पर क्या करना चाहिए चांदी में जब भी चांदी नीचे आएगी तो वहाँ से अच्छा रिकावरी देखने को मिलेगी लास्ट फ्राइडे को हमने देखा था कि 58,600 के आसपास तक चांदी का भाव और वहाँ से शार्प रैली जो की करीबन 60,700 तक देखी है तो यहाँ पर जो रिकावरी है बहुत फास्ट है चांदी हमें लगता है कि आपको चांदी में देखने को मिल सकते हैं तो चांदी में डिप मिलता है तो आपके खरदारी का टेट बनाया जा सकता है अगला सवाल मुकेश का है पूछे मुकेश जी अगला सवाल यहाँ पिर से बोलें जड़ा आपकी आपकी आवाज फिर से बोलें जड़ा मिलकुल हाँ बारिश तो लिखे जो डेटा मौसम बिभाग का डेटा में आपको बता रहा हूं जो मौसम बिभाग का डेटा है उसके मुताविक पच्छिमी रायस्थान में 50 फिस अब तक ज्यादा बारिश हुई है अब गवार की बॉई कितनी हुई है गवार की खेती कित है लेकिन हाँ पच्छिमी रायस्थान जो कि गवार का बेल्ट है और वहाँ पर गवार की ज्यादा खेती होती है लिहाजा जो बारिश ज्यादा हुई है उसका इंपक्ट हमने प्राइस के ओपर भी देखा है बिरेंज जी आब आपका कमेंट गवार के ओपर सर आइम डी क 30 mm बिलो नॉर्मल अभी है नॉर्थ वेस्ट यानी राजस्तान पंजाब भरियाना वहाँ और इस्ट स्टेट जैसे आप हम जानते है कि वहाँ फ्लडिंग और एक्सेस रेंड है तो स्प्लीट वेधर की कंडिशन दिखते हुए मुझे असा लग रहा है कि अभी से गवाई बिरेंग जी अभी मार्गेट काफी शेलो बन गये है जिसे अगर कोटन की बात करें तो दो दिन में कोटन 4,000 डाउन है आज 4,000 अब है तो अगर कोई मुझे पूछे के 4,000 डाउन क्यों हुआ तो मैं सामने counter question करता हूं तो 4,000 अब का जवाब दो तो मैं आपको 4,000 डाउन और फिर 4,000 बढ़ा क्यों कोटन में ऐसा था कि जुलाई में जो स्क्वीज थी वो समाब तो ऑप्शन एक्सपारी खतम वही उसके साथ और मासे बलडबात आया जुलाई कोटन 25 सेंट अल्मस 22 सेंट गिर गया सिंगल टे में ना लाज़स पॉलिनिस्टी में भी तो शेलो म जार वाला 22 जार देखा तो अभी मार्केट में वॉल्यूम बेहत कम है इसके लिए यह हम दोनों साड़ी की ओर्शोटिंग देख रहे हैं वीड में इसा ही हुआ है राकेश है नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ जूड़ रहे हैं पूछिए राकेश जी अचा राकेश से लगता है हमारा संपर्क नहीं हो पर है लेकिन सोया तेल पर वो पूछना चाह रहे हैं वोसे फ्यूचर में तो भी है ने लेकिन आप बता है अनु जी क्या लगता है अभी आपको फिजिकल मार्केट में सोया तेल का भाव अधिए एडिबल और इसकी डिम पूछे सिद्धार्ट पूछे सिद्धार्थ जिसके इस मीटी में साथ हजार से उपर चांदी आगे कि और फिर नीचे में अथावन जारा पर आगे इस मीटी में क्या नेरव रहेगा मिश्री बरता और कुछन जी क्या कमेंट आपका इसके उपर इस सवाल कर क्या जवाब सिल्वर काफी ओर सोट है तो शॉट अब बाउस में सायद 62,000 के आसवास जा सकती है और कुड़ो इल में भी हलकी रिकावरी मुझे दिख रही है मैं भी 8,600, 6,600 के आसवास पास प्रोड़ो इल में मेरा रुजान शॉट साइड का है अगर 8,600 के आसवास मेला तो मैं शॉट जाओंगा 8,744 के स्टोप्रोस से 8,330 50 का टागेट रहेगा सिल्वर इस बाउस तो दिख रहा हूं बट इसमें वाइस साइड नहीं प्रिफर करूंगा योगिया में से प्रोपर सेल्ट साइड एंट्री की तलाश में प्रतिक्षा करूंगा पंकज हैं नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ यूपी से पूछे पंकज जी पूछें सिल्वर में करेंट रेट में क्या करना चाहिए एक्जेक्टली ताजा भाव पर अनुजी कोई विव आपका चांदी में देखिए अभी साथ चार सौस्टी का रेट चल रहा है हमारा व्यूपी एक सौसे डेट सौर पर वेट कर लेते हैं तो आपको नीचे अच्छा रेट मिल जाएगा खरदारी करने के लिए करीबन साथ यहार दोसों के आसपास तो वहाँ पर आप खरदारी कर सकते हैं उपर म में जो ट्रेंड डिगनाए थोड़ासा मांस बैक कर लग रहा है तो बायों डिप्स की स्टेजी हमें लगता है कि ले सकते हैं अभी यूएस मार्केट खुलेगा थोड़ासा वेट को एंड वाच कर लेते हैं मुझे तो डेट सो दोसों को अगर भाव नीचे मिलते हैं तो एक अच्छा बैट मिलेगा करतारी करने के लिए रूप राम है हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस वक्त पूछे रूप राम जी गूड इवनिंग पूछे मताई बिरेन जी आगे क्या रहेगा कोटन अब मैं इसमें तेजी में नहीं हूँ अभी जून मेनी की एकस्पाइरी है तो अभी वही जिकर हो रहा था कि कन 4,000 डाउन आज 4,000 अब फॉरिन के मार्केट स्टेबल है अज इंप्रेक्ट डाउन है लेकिन सिर्फ इंडिया का ही मार्केट और खासकर के जुन का ही मार्केट अब है जो एकस्पाइरी रिलेटेड है तो जिन लोगों को ये एस्पेशिल में सभी लोगों को ये बताना चाहूंगा कि कॉन्ट्राक्ट प्राइव लोगों की बारिकी से नज़ा रखना चाहिए एकस्पाइरी रिलेट की उस समय में अनेस्पेक्टेड स्विंग्स आती है ठीक है ये ओके ये राय आपकी होगी कॉटन पे नेक्स्ट कॉलर प्रताप है हमारे साथ जुड़ रहे हैं पूछिए प्रताप जीरा और धनिया का आउट्रूक आप जानना चाहते हैं आज करीब सवा परसेंट बढ़कर जीरा वाइदा बंद हुआ है 21,325 के इस्तर पर आप बताएं जरा अनुज जी क्या है विव आपका जीरा और कोरियंडर पर जीरा कोरियंडर में आज पिछले दो दुन हमें थोड़ी शॉट कवरिंग देखने को मिली है बट हमें लगता है कि यहाँ पर जो मार्किट है वो सेलन राइस का देखने को मिलेगा तो यहाँ पर हमारा सेल कॉल रहेगा हमें लगता है कि उपर में 21-21-21-500 के आसपास है तो बिकवाली करें 21-750 का स्टॉप लोज जगा है टार्गेट नीचे 20-800 तक जीरा में देखने को मिल सकता है सिमिलरली धनिये के अंदर भी हमें लगता है कि उपर में 21-400-21-500 के आसपास मिलते हैं तो वहाँ बिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं नीचे अगें भाव 11-1 तक देखने को मिल सकते हैं कई ना कई देखें तो जो मौनसूर हम रिवर्सल देख रहे हैं आने वाली लंबी अफदी में जो उसका असर जीरा और धनिया की बौई पर पड़ेगा तो एक अच्छा आउटकम निकल कर आ सकता है तो हमें लगता है कि उसकी वज़ेसे मसालों में लंबी अफदी में आपको सैलन राइस का मार्किट देखने को मिल सकता है तो यहां पर हमारा व्यू थोड़ा सैलन राइस का ही रहेगा जीरा और धनिया में ठीक है जीरा और धनिया में आपका व्यू तेजी पर विक्वाली कर रहेगा इस पर आप नजर रखें नेक्स्ट कॉलर प्रशांत है हमारे साथ पूछिए प्रशांत तो क्या व्यू आपका अनुज्जी ऐलमूनियम के उपर देखिए अलमूनियम में हमने आज एक रिवर्सल आते हुए दिखा है हला कि डिमांड उतना स्टॉंग नहीं है बठा एक ट्रेडिंग पॉइंट व्यू से हमें लगता है कि एक बाउंस बैक आ सकता है जो कि उपर में 213-214 तक जा सकता है लॉंग ट्रेंड के अगर बात करें तो अल्रीडी प्राइजे काफी नीचे आ चुके हैं और हमें लगता है कि भाव इनी रेंज में ट्रेड करते हुए दिखाए देंगे नहीं पीनिंग के इक स्पोर्ट को हम कैसे देख सकते हैं बता ये भी रेंजी इसका डेटा एपेडा की साइट्स पे होता है बट डेटा अप्डेशन थोड़ा डिलेड और थोड़ा इरेगिलर मैंने देखा है तो मैं डेटा ट्रेक नहीं करता हूँ अनफरजिनेटली ये इतना वॉलेट एपेड काउंटर है कि इसमें राइट टाइम सही इसाफ से डेटा मिले को काफी जरूरी है जैसे सॉल्वाट एक्स सेक्टर का जो डेटा आता है ओईल सेज में वो रेगिलर रूप में आता है बट गवार और गवार गवार गम में ये देखा जा रहा है ठीक है चलिए बहुत शुक्रिया बिरेन जी आपका अनुज जी आपका जूड़ने के लिए बताने के लिए कहां पर कमाई के मौके बनेंगे और धेर सारे सावालों के जवाब देने के लिए